दिनांक 30 जुलाई 2023 को फरियादी नाथूराम उर्फ नथु अनुरागी पिता दुर्जना अनुरागी निवासी टहनगा ने मौके पर रिपोर्ट किया कि उसके भाई हरिचरण अनुरागी की बहेरा वाले खेत पर किसी अज्ञात व्यक्ति ने लाठी डंडे से रात्रि में मारपीट कर हत्या कर दी है, जिसकी रिपोर्ट पर थाना लवकुशनगर में अपराध क्रमांक 307/23 धारा 302 का पंजीबद्ध कर विवेचना में लिया गया। विवेचना के दौरान पुलिस महानिरीक्षक प्रमोद वर्मा सागर जोन सागर, उप पुलिस महानिरीक्षक ललित शक्यावार के मार्गदर्शन एवं पुलिस अधीक्षक छतरपुर अमित सांगी, अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक विक्रम सिंह के निर्देशन पर पुलिस टीम द्वारा कार्रवाई की गई।
ये लवकुश नगर थाना अंतर्गत अटकोहा चौकी में टहनगा गांव है, जहां पे 30 तारीख की सुबह हरिचरण अनुरागी नामक एक व्यक्ति अपने खेत में खटिया के ऊपर मृत पाया गया था और इसकी किसी भोथरे हथियार से मार के हत्या की गई थी। इस पर धारा 302 IPC का प्रकरण थाना लवकुश नगर में पंजीबद्ध कर विवेचना जब की गई तो इसमें इसका जो सगा भतीजा है वही आरोपी निकला और इसमें अटकोहा चौकी प्रभारी, थाना प्रभारी लवकुश नगर और उनकी टीम ने काफ़ी अच्छा कार्य किया और टेक्निकल आधार पे और ग्राउंड इन्फॉर्मेशन के आधार पे इसके भतीजे को गिरफ्तार किया है, जिसने अपना आरोप स्वीकार कर लिया। मुख्यतः हत्या की वजह है जो एक रास्ता है ज़मीन का, उसके लेके विवाद था और उसके एक दो दिन पूर्व मृतक ने आरोपी की पत्नी यानी अपने भतीजे की पत्नी से कुछ विवाद किया था, गाली गलौज की थी। इसको लेकर ये काफ़ी गुस्से में भी था और घटना के दिन ये वहाँ से निकला और दोनों में वाद विवाद हुआ तो लाठी से ही इसने अपने चाचा की हत्या कर दी। आरोपी को अरेस्ट कर लिया गया है और काफ़ी त्वरित गति से इसमें इन्वेस्टिगेशन करते हुए टीम ने काम किया था, उनको इसमें रिवॉर्ड भी दिया जा रहा है।
अज्ञात आरोपी की शीघ्र गिरफ्तारी हेतु पुलिस अधीक्षक अमित सांगी द्वारा टेलीफोन के माध्यम से लगातार दिशा निर्देश दिए जा रहे थे। दिशा निर्देश प्राप्त कर घटनास्थल का बारीकी से निरीक्षण कर फरियादी गवाहों के कथन लेख किए गए, जो निरीक्षण घटनास्थल कथन फरियादी गवाहान एवं परिस्थिति जन्य साक्ष्य के आधार पर संदेही निवासी टहनगा को हिरासत में लेकर पूछताछ की गई एवं संदेही एवं उसकी पत्नी की मोबाइलों का अवलोकन किया गया, जिसमें संदेही के मोबाइल की कॉल हिस्ट्री दिनांक घटना को डिलीट पाई गई, लेकिन पत्नी की कॉल हिस्ट्री में रात्रि में लगातार पति से संपर्क होना पाया गया। पुनः इसी आधार पर संदेही से हिकमत अमली से पूछताछ करने पर बताया कि मेरा व मेरे चाचा मृतक का खेत की मेड़ को लेकर विवाद चल रहा था। घटना दिनांक के एक दिन पूर्व भी मेरा व मेरे चाचा का मेरी पत्नी से विवाद हो गया था। लगातार विवादों से तंग आ गया था, इसलिए दिनांक वक्त घटना 30 जुलाई 2023 की रात्रि में बहेरा वाले खेत पर जाकर चाचा हरिचरण अनुरागी की लाठी डंडे से लगातार मारपीट कर हत्या कर दी है। आरोपी जो कि मृतक का भतीजा है, उम्र 30 साल, निवासी टहनगा को गिरफ्तार कर JR पर माननीय न्यायालय में पेश किया गया। उक्त कार्रवाई में थाना प्रभारी लवकुश नगर निरीक्षक संजय बेदिया, उप निरीक्षक प्रथा दुबे, सहायक उप निरीक्षक जगदीप अहिरवार, कार्यवाहक प्रधान आरक्षक नरेश चौहान, अनीस अहमद, महेंद्र यादव एवं आरक्षक जितेंद्र चौकोटिया, रमाकांत शुभम, हृदय सूरज शर्मा, बनवाली अभिषेक त्रिपाठी की अहम भूमिका रही। जनपथ दर्शन न्यूज चैनल के लिए चैनल हेड मनेन्दु पहारिया की रिपोर्ट।